हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं करने वाला हूं इसी smitch smart L E D bulb की अनबॉक्सिंग और साथ ही साथ मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसको अपने जो वाईफाई है उसके साथ पेयर कर पाएंगे। अगर आपके पास वाईफाई नहीं भी है तो किस तरीके से आप इसको अपने फ़ोन के साथ पेयर कर पाएंगे और इसका सेटअप वगैरह क्या है और क्या ये अपने प्राइस को जस्टिफाई करता है कि नहीं। काफ़ी सस्ते में मैंने इसको परचेज़ किया था, तो आज इसकी अनबॉक्सिंग करूँगा और साथ ही साथ मैं आपको इसका ए टू जेड किस तरीके से आप इसको सेटअप कर पाएंगे और किस तरीके से आप अगर अपने बल्ब से दूर भी हैं तो किस कैसे आप इसको मैनेज कर पाएंगे, सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा फुल डिटेल में। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा और एक भी स्टेप मिस मत कीजिएगा। तो वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे ही कमाल कमाल के आई ओ टी डिवाइसेस की वीडियो आपको इस चैनल पर देखने को मिलती रहेगी। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी छोटी सी अनबॉक्सिंग दिखाता हूं, फिर शुरू करता हूं इसका एक सेटअप वीडियो। सो गाइस, ये है यहाँ पर smitch का स्मार्ट एल ई डी बल्ब और ये वाइट कलर में है। एक्चुअली में काफ़ी दिन से मेरे पास पड़ा हुआ था तो मैंने इसको अभी तक ओपन नहीं किया था, ना टेस्ट ही किया था। तो आज मौका मिला है तो आज इसकी टेस्टिंग वगैरह भी कर लेंगे। तो इसको हम यहाँ से ओपन करते हैं और मैं आपको बता दूं कि ये वाइट कलर में अभी मेरे पास में है क्योंकि मैंने इसको एज ए टेस्टिंग पर्पज़ ख़रीदा था, काफ़ी सस्ते मिल गया था इसलिए मैंने इसको परचेज़ किया था। कुछ लीफलेट्स वगैरह है यहाँ पर और ये है हमारा स्मार्ट बल्ब। जी हाँ, इंडियन स्टाइल में यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। ये यहाँ पर जंग टाइप का लग चुका है, तो अब देखना पड़ेगा कि ये वर्क करता है कि नहीं। बट यहाँ पर आप ये देखिए कि ये है इसका बल्ब और और बॉक्स में और कुछ भी देखने को नहीं मिलता है सिवाय इस बल्ब के। अब बाकी की जो सेटअप प्रोसेस है मैं आपको सामने से बताता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये हो गया मेरा बल्ब जिसको मैंने यहाँ पर प्लग में ऑलरेडी लगा दिया है और ये हो गया smitch का एप्लीकेशन, जैसा कि मैं आपको यहाँ पर साइड में दिखा रहा हूँ। तो ये हो गया कुछ इस तरीके का एप्लीकेशन। और आपको यहाँ पर मैं बताऊँ कि ऑलरेडी मैंने इसमें ईमेल आईडी वगैरह सेट करके रखी थी, तो आपसे ईमेल आईडी के लिए कहेगा तो आप अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड को बना लीजिएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको ऐड स्मार्ट डिवाइस का ऑप्शन आएगा, तो उसको आपको यहाँ पर लाइट में जाकर इसको कनेक्ट करना पड़ेगा। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इसको कनेक्ट करने के लिए प्रोसीड कर दिया है। और इसके बाद यहाँ पर कुछ टाइम बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर ये जो इसका बल्ब का यहाँ पर जो वाईफाई है वो यहाँ पर आपको शो होने लगेगा। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं smitch V one four one six four, तो इसको मैं यहाँ पर टैप करके पर इससे कनेक्ट हो चुका हूँ मैं इस माई smitch के बल्ब से। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टार्टिंग ये कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर इसका सेटअप हो चुका है। और स्टार्ट सेटअप में जाकर मैं यहाँ पर मेरे पास वाईफाई भी है और मैं कहूँगा कि अगर आपके पास वाईफाई है तो आप इसको वाईफाई से ही सेटअप कीजिएगा, क्योंकि अगर आप वर्ल्ड में कहीं भी रहेंगे तो आप अपने स्मार्टफोन से आपका ये जो बल्ब है अगर कनेक्टेड रहेगा आपके इस वाईफाई से, तो आप कहीं से भी इसको मैनेज कर सकते हैं। तो ये अपने से ही ये आ, कम ज़्यादा हो रहा है। तो अब इसको यहाँ पर मैं अपने वाईफाई से इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। हालांकि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सेलेक्ट your wifi network दिखा रहा है। तो अभी यहाँ पर जो भी वाईफाई अवेलेबल होगा उसको यहाँ पर शो कर देगा। तो यहाँ पर मैं अपने वाईफाई का पासवर्ड डालता हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रिपेयरिंग your smart device यहाँ पर आपको शो हो रहा होगा, यानी कि ये जो है वो आप देख सकते हैं कि आपका जो बल्ब है वो आपके एप्लीकेशन के साथ कॉन्फ़िगर होना यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं your device is now successfully connected. तो अब यहाँ पर मैं अपने स्मार्टफोन से इसको मैनेज करूँगा। यहाँ पर मैं अपना ही नाम लिख लेता हूँ डिवाइस पे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। और अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये कलर चेंज करता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मैक्सिमम पर है और six six thousand five hundred के पर आप इसका देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से इसकी रोशनी है। और फोर सिक्सटी फाइव पर आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से, और टू सेवन डबल ज़ीरो के के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से इसकी रोशनी दिखा रही है। और यहाँ पर ये मैक्सिमम है, तो यहाँ पर मैं इसको मीडियम पर लाता हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये मीडियम पर आ चुका है। और यहाँ पर मैं इसको एकदम मिनिमम पे लाता हूँ तो यहाँ पर ये भी हो चुका है और काफ़ी क्विक तरीके से ये आ, काम कर रहा है। तो यहाँ पर फिर से मैं इसको मैक्सिमम पे ले जाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि कितनी क्विकली तरीके से ये मैक्सिमम पर चला गया। और फिर से मैं यहाँ पर इसको कल, इसका कलर चेंज कर दिखा करके दिखा रहा हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से इसका सेटअप है। काफ़ी मज़ेदार ये डिवाइस है। मैं तो कहूँगा आप इस डिवाइस को ज़रूर परचेस कीजिए अगर आपको ये दो सौ रुपये का मिल जाएगा तो। तो यहाँ पर ये है पूरा सेटअप प्रोसेस इसका। उम्मीद करता हूँ कि आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से इस इन इस तरीके के स्मार्ट डिवाइसेस को कनेक्ट किया जाता है अपने स्मार्टफोन से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। ऐसे ही कमाल की वीडियोज़ के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।